दोस्तों, अगर मेरे को कोई पूछे कि दुनिया में सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट लेने वाली चीज़ कौन सी है, तो मैं आप लोगों को हंड्रेड परसेंट बोलूँगा कि credit card. तो credit card एक ऐसा मोहजाल है कि जिसके अंदर अगर कोई इंसान फंस गया तो वहाँ पे वो पूरी तरह से बर्बाद हो जाता है। तो दोस्तों, इसी बर्बादी से हम कैसे बाहर निकले? तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं गाइड करूँगा आप लोगों को, अगर आप लोग इस credit card के लोन के ट्रैप में फंस गए या फिर इस credit card के मतलब लोन की झंझट में आप लोग पूरी तरह से फंस गए, तो आप इससे हंड्रेड परसेंट बाहर कैसे निकल सकते हैं। दोस्तों, मैं आप लोगों को आशा दिलाता हूँ कि ये वीडियो देखने के बाद आप इस चीज़ से हंड्रेड परसेंट बाहर निकल सकते हो। तो दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, खाली इस वीडियो को कंप्लीट देखना पड़ेगा। इस वीडियो में मैं कुछ टिप्स आप लोगों को दूंगा, कुछ एक्सपीरियंस मेरे है जिसके हिसाब से मैं आप लोगों को गाइड करने की कोशिश करूँगा। ये वीडियो बनाने के लिए मैंने लगभग एक हफ्ते की मेहनत ली है। एक हफ्ते से मैंने बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़े, बहुत सारे वीडियो देखे और उसके बाद जाके फाइनली मैं वीडियो आप लोगों के लिए दे रहा हूँ। दोस्तों, यहाँ पे मैंने पूरी तरह से समझाने की कोशिश की कि बाबा credit card के यहाँ पे लोन के ट्रैप में अगर फंस गए हो आप, तो इससे आप हंड्रेड परसेंट बाहर कैसे निकल सकते हो। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि बाबा इस ट्रैप में हम फंसते कैसे। दोस्तों, इस ट्रैप में हम फंसते हैं यहाँ पे लालच की वजह से। लालच यहाँ पे credit card कंपनी या फिर यहाँ पे बैंक्स आप लोगों को देती है कि बाबा यहाँ पे ये ऑफर चल रही है और इस ऑफर की वजह से आप यहाँ पे एक credit card से खर्च कर सकते हैं। रेस्टोरेंट पे ऑफर देती है आप लोगों को, यहाँ पे बहुत सारे रेस्टोरेंट में यहाँ पे बीस परसेंट दस परसेंट का ऑफर मिलता है। इसी चक्कर में आप महंगे महंगे रेस्टोरेंट में जाते हो, खाना खाते हो, पार्टी में पैसे उड़ाते हो, आपके जेब में पैसे नहीं होंगे तो भी आप ऑनलाइन शॉपिंग ऑफलाइन शॉपिंग करने की कोशिश करते हो और इसी वजह से आप इस ट्रैप में फंस जाते हो। तो दोस्तों, इस ट्रैप से बाहर कैसे निकले, इसके लिए मैं आप लोगों को गाइडेंस करूंगा। तो चलिए इस वीडियो को पूरा देखते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहली टिप मैं आप लोगों को देना चाहूँगा कि credit card इस्तेमाल करना बंद करें। तो दोस्तों, आप लोग बोलोगे बाबा credit card इस्तेमाल करना बंद करें, ये कैसे पॉसिबल है? दोस्तों, पॉसिबल है। दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को एक दिल में ठान लेना है कि बाबा जब तक मैं ये credit card का पूरा लोन क्लियर नहीं करता तब तक मैं मेरे credit card को यूज़ नहीं करूँगा, चाहे कितने कितना भी बड़ा संकट आए या फिर कितना भी बड़ा मतलब, मतलब मुश्किल समय आए, मैं इस credit card को यूज़ नहीं करूँगा जब तक मैं इस लोन से बाहर नहीं निकलूँगा। तो दोस्तों, लोन से कैसे बाहर निकले? तो दोस्तों, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर आपने नया नया कोई लोन लिया और आपको लगता है कि आप इस credit card से आपने मतलब नया नया खर्च किया है, बहुत ज़्यादा खर्च किया है और आपको लगता है कि बाबा मेरी सैलरी ही उतनी नहीं है जितना ही credit card का पैसा भरना है, तो आप लोगों को मैं हंड्रेड परसेंट बोल देता हूँ, आग बंद करके उस ट्रांजैक्शन को ईएमआई में कन्वर्ट कर लीजिए। यहाँ पे क्या होगा, अगर आपका पुराना लोन है मतलब पुराना credit card का खर्चा है, तो वहाँ पे आप लोगों को यहाँ पे कुछ बैंक है जो वहाँ पे ईएमआई में कन्वर्ट करने के लिए अलाउ करेंगे और कुछ बैंक ऐसे होते हैं कि वो जानबूझ के आप लोगों को अलाउ नहीं करेंगे कि जो आपने ईएमआई की है मतलब जो आपने ट्रांजैक्शन की है उस ट्रांजैक्शन को ईएमआई में कन्वर्ट करें। तो यहाँ पे आप लोगों को मैं और एक ऑप्शन बता देता हूँ, जिन लोगों को पॉसिबल है वो लोग हंड्रेड परसेंट यहाँ पे ईएमआई में कन्वर्ट कर दे उन सारे ट्रांजैक्शन को।
तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दूसरा तरीका बात करता हूँ। अगर आपको पॉसिबल होता है, आपके पास अगर कुछ पैसे है या फिर आपके पास कुछ अपनी सेविंग्स है या फिर अपना कोई स्मॉल इन्वेस्टमेंट है, जैसे कि आपने कुछ एफडी की है, उस पर इंटरेस्ट आप लोगों को कम मिलता है। दोस्तों credit card का इंटरेस्ट रेट रहता है एनुअली थर्टी टू फोर्टी परसेंट, उस हिसाब से तीन चार परसेंट, पाँच परसेंट, छः परसेंट, मैक्स टू मैक्स सात आठ परसेंट से ज़्यादा आप लोगों को कोई आर डी पे यहाँ पे ये नहीं होगा, या फिर कोई आपका एफ डी है या फिर इस पर इंटरेस्ट कम है तो उस एफ डी को या आर डी को आप पूरी तरह से क्लोज कर ले, उस मनी को आप विड्रॉल कर ले, वो मनी से आप अपने credit card का बिल पूरी तरह से भर ले और इस ट्रैप से पूरी तरह से बाहर निकले। उसके बाद फिर से आप आरडी या एफडी कर सकते हैं, जैसे आपके पास पैसे आएंगे। अगर आपके पास एकदम पैसे नहीं आ सक आए थे तो आप यहाँ पे आरडी कंटिन्यू कर सकते हैं। दोस्तों दूसरी टिप्स मैं आप लोगों को देना चाहूँगा, यहाँ पे हमारा इंडियन कल्चर है, इंडियन कल्चर में यहाँ पे सोना खरीदना यहाँ पे शुभ माना जाता है। तो यहाँ पे ऐसे समय में बहुत सारे लोगों के घर में सोना पड़ा होगा, मतलब गोल्ड आपके पास होगा, मैं मान के चल रहा हूँ। यहाँ पे ऐसा नहीं कि हर किसी के पास यहाँ पे गोल्ड होगा। आपके पास अगर गोल्ड है तो गोल्ड बैंक में गिरवी रखिए, बैंक में उसके ऊपर आप लोग लोन लीजिए। गोल्ड लोन यहाँ पे कम से कम इंटरेस्ट पे आप लोगों को मिलता है, इतना कम इंटरेस्ट कि और लगभग ना के बराबर होता है। और उस पैसे से आप अपना credit card का पैसा यहाँ पे पूरी तरह से नील कर ले और उसके बाद यहाँ पे अपना गोल्ड लोन ईएमआई के थ्रू कंप्लीट करके यहाँ पे इस ट्रैप से आप बाहर निकल सकते हैं। आपको यहाँ पे मैं इसलिए कह रहा हूँ कि गोल्ड को आप यहाँ पे मतलब आपके पास गोल्ड है तो गोल्ड लोन लीजिए, क्योंकि अगर आप पर्सनल लोन भी करने जाओगे तो यहाँ पे पर्सनल लोन पे आप लोगों को लगभग बारह तेरह परसेंट, मैक्सिमम पंद्रह सोलह परसेंट, अठारह परसेंट तक आपको यहाँ पे इंटरेस्ट लगेगा। और गोल्ड लोन में यहाँ पे तीन चार परसेंट के या फिर मैक्स टू मैक्स पाँच परसेंट के ऊपर यहाँ पे इंटरेस्ट नहीं जाएगा और इस झंझट से आप लोग पूरी तरह से बाहर आ सकते हो। अगर आपके पास गोल्ड भी नहीं है और आप लोगों को यहाँ पे पर्सनल लोन लेना पॉसिबल होता है तो पर्सनल लोन लीजिए और यहाँ पे ये अमाउंट पूरी तरह से पेड कर लीजिए। दोस्तों अगर हम नेक्स्ट पॉइंट पे जाते हैं तो यहाँ पे मैं कुछ लोग सोचते होंगे कि बाबा मेरे पास गोल्ड भी नहीं है ना मुझे कोई बैंक इस हालत में अभी लोन भी देगी। तो दोस्तों टेंशन मत लीजिए, वीडियो को आप कंटिन्यू देखिए। वीडियो के लास्ट में मैंने आप लोगों के लिए भी यहाँ पे सोल्यूशन दिए कि आपके पास बाबा लोन लेना पॉसिबल नहीं है या फिर आपके पास गोल्ड भी नहीं है जो बैंक में गिरवी रख के आप पैसे ले, तो यहाँ पे इससे कैसे बाहर निकले। उससे पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना पड़ूंगा, अगर आपको इस झंझट से बाहर पड़ना है या फिर इस चक्रव्यूह से बाहर पड़ना है जिसके अंदर आप घुस तो गए और ऊपर इससे बाहर निकलना आपके लिए मुश्किल जा रहा है, तो आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि आप लोगों को आपके खर्चे कम करने पड़ेंगे। दोस्तों अगर आप लोगों को पॉसिबल नहीं होगा कि आपके खर्चे कम करने, तो दोस्तों मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा आप इस झंझट से बाहर या फिर इस चक्रव्यूह से बाहर नहीं निकल सकते। आपको मेरी बात बुरी भी लगेगी पर आप लोगों को मैं क्लियरली कहना चाहूँगा कि आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा। आपको इस हालत में कभी भी नया मोबाइल नहीं खरीदना है, ना ही आप लोगों को शॉपिंग करनी है, ना ही आप लोगों को कुछ मतलब मौज मस्ती में यहाँ पे पैसे उड़ाने, पार्टी में जाना है, credit card का स्पेंड करना है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को पूरी तरह से बंद करनी है। आपको ओनली आपके ज़रूरत के हिसाब से ही खर्चा करना है। जैसे कि मतलब मतलब चाहे हम की एजुकेशन है, हॉस्पिटलिटी हॉस्पिटलिटी है, या फिर स्कूल की फीस होती है, कॉलेज की फीस होती है, या फिर आप लोगों को कोई ट्रैवलिंग करनी पड़ती है तो वही कीजिए।
ज़रूरत होगी तो ही आप यहाँ पे कपड़ों की वगैरह शॉपिंग कीजिए, अदरवाइज़ आप पुराने कपड़े पहनेंगे तो भी कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। पर मैं आप लोगों को कहूँगा कि आपको आपके खर्चे पूरी तरह से कम करने, बस आपको खाना, रोटी, कपड़ा, मकान और साथ ही साथ जो कुछ आपका मतलब रेंट वगैरह होगा वो तो आप लोगों को भरना पड़ेगा। इन्हीं चीज़ों पे खर्चे कीजिए। फुजूल में मतलब अगर आप कोई मूवी देखना जाते हैं या फिर पार्टी करते हैं या फिर कोई ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, ऑफलाइन शॉपिंग करते हैं, तो ये चीज़ें आप लोगों को तब तक के लिए पूरी तरह से बंद करनी है जब तक आप अपना credit Card का लोन पूरी तरह से चुका नहीं देते। अगर आप लोगों को ये चीज़ें कंट्रोल करना नहीं आता तो दोस्तों मैं आप लोगों को कहता हूँ कि आप इसी वीडियो को यहाँ पे स्किप कीजिए, क्योंकि यहाँ पे आप इस झंझट से बाहर नहीं निकलने वाले हो। तो दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट पे जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों ने खर्चे तो कम कर लिए, खर्चे कम किए मतलब यहाँ पे सेविंग तो आपकी थोड़ी ना थोड़ी हो जाएगी। मान लीजिए कि आपके दो credit Card पे लोन चल रहे हैं, एक credit Card पे एक लाख का लोन है या फिर पचास हज़ार का लोन है, दूसरे credit Card पे दस हज़ार का लोन है, आप मिनिमम ड्यू अमाउंट भरते रहे हो। तो आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे कि जो बड़ा अमाउंट वाला लोन है, मतलब बड़ा अमाउंट वाला credit Card है, उसे ई एम आई में कन्वर्ट कर दीजिए। रहा सेकंड में जिसमें आप लोगों को दस हज़ार रुपये का मात्र लोन है, आपको उसका मिनिमम ड्यू इस महीने में भर दीजिए। मिनिमम ड्यू तो आप लोग वहाँ पर भर दोगे, उसके बाद क्या होगा, आपके पास कुछ पैसे एक्स्ट्रा में बचेंगे, क्योंकि आप पार्टी में नहीं गए हो, ना आप मूवी गए हो, ना आपने फजूल के खर्चे किए, बस आपको जितनी ज़रूरत है उसी हिसाब से खर्चे किए। तो आप लोगों को क्या करना है, उसी खर्चे में से जो अमाउंट आपको बचा है उसमें से पूरा का पूरा अमाउंट उस credit Card में डाल देना है जिसका अमाउंट कम था। इससे क्या होगा, मान लीजिए आपके पाँच हज़ार रुपये बचे, तो यहाँ पे क्या होगा, आप मिनिमम ड्यू तो यहाँ पे भरने जाओगे तो यहाँ पे मिनिमम ड्यू आ जाएगा हज़ार रुपये, पाँच सौ रुपये, या फिर उससे कम ज़्यादा आ सकता है। पर अगर आप पाँच हज़ार रुपये भर दोगे तो यहाँ पे मिनिमम ड्यू भरा है, इसकी वजह से आप लोगों को क्या होगा, जो बाउंसिंग चार्जेस वगैरह था वो चार्जेस तो नहीं लगेंगे, फिर भी यहाँ पे जो ऊपर का अमाउंट था वो अमाउंट कम हो जाएगा। सेम चीज़ नेक्स्ट मंथ में होगी, तो सेम चीज़ नेक्स्ट मंथ में करोगे तो यहाँ पे जो दस हज़ार वाला credit Card का लोन था उसमें से आप पूरी तरह से बाहर निकल जाओगे। तो अभी आपके सर पे क्या हो गया, एक ही लोन बचा है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं कि बाबा हम एक लोन से बाहर निकल गए तो चलो आज पार्टी कर देते। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को कंट्रोल करना पड़ेगा। अगर आप कंट्रोल नहीं कर पाते तो थोड़ा बहुत खर्चा कर लीजिए, बट यहाँ पे मैं आप लोगों को बताऊंगा सेम चीज़ आप रिपीट करते जाओगे तो यहाँ पे आप लोगों को क्या होगा, और भी सेविंग होती जाओगी और नेक्स्ट जो credit Card है उस झंझट से आप लोग पूरी तरह से बाहर निकलने की कोशिश करोगे। तो मान लेते कि आपने ये सारी चीज़ें पूरी तरह से फॉलो की और उसके बाद एक टाइम आ गया है कि आपका credit Card पूरी तरह से नील हो गया। तो दोस्तों ऐसा नहीं करना है कि आपको credit Card नील हो गया है तो अभी आपको credit Card को कंटिन्यू करना है या नहीं करना है, ये आपके ऊपर डिपेंड है। मैं आप लोगों को कहूँगा अगर आप लोगों को आपके माइंड पे कंट्रोल नहीं तो आप लोगों को इस credit Card को क्लोज कराना अच्छा है। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को अगर आपके माइंड पे कंट्रोल है, आप लोग आपकी खुद की सुनते हो ना ही किसी लालच में आते हो, तो आप लोग इस credit Card को कंटिन्यू कर सकते हैं। बहुत सारे ऑफर्स आते रहते हैं, बहुत सारे मतलब ये आते रहते हैं, उसमें आप लोग पूरी तरह से मतलब मत घुस जाओ कि ऑफर आ गई मैं शॉपिंग करूँ।
फिर भी आप ऑफर्स का सही इस्तेमाल कीजिए। कोई मतलब आपको ज़रूरत है, कोई स्मार्टफोन आपका पूरी तरह से ख़राब होने वाला है, आपको ज़रूरत है कि बाबा एक स्मार्टफोन लेना ही पड़ेगा, तो उस वक्त आप क्या कर सकते हो, तो कोई ऑफर बहुत से बार मतलब अमेजॉन फ्लिपकार्ट पे सेल चलते उस पर ऑफर चलते रहते कि दस परसेंट का डिस्काउंट, मतलब दस हज़ार की चीज़ आप लोग लोगे तो यहाँ पे आप लोगों को यहाँ पे एक हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा। या फिर बहुत से बार यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बिल भरते समय ऑफर होते हैं, या फिर बहुत से बार recharge करते समय ऑफर होते हैं, तो वहाँ पे आप लोग सेविंग कर सकते हैं। हालांकि पाँच सौ छः सौ रुपये हज़ार रुपये तक आपकी credit card के ईयरली चार्जेस आप लोग दोगे, पर उससे ज़्यादा बेनिफिट उठा पाओगे। अगर आप लोगों को यहाँ पे credit card को ठीक से यूज़ करना नहीं आता और आपको लगता है कि बाबा फिर से हम इस ट्रैप में फंस ना जाए, तो आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि आप लोग इस झंझट से पूरी तरह से बंद करें, सीधा बैंक कस्टमर केयर में कॉल कर ले और उनको बोल दे भाई साहब मेरा credit card पूरी तरह से क्लोज कर ले। वो लोग आप लोगों को कहेंगे कि सर credit card को क्लोज मत कीजिए, चाहे तो वो उनके एनुअल फीस माफ़ कर देंगे या फिर थोड़े बहुत चार्जेस लगे होंगे तो उस चार्जेस को नील कर देंगे या फिर कोई ऑफर आप लोगों को प्रोवाइड कर देंगे। पर दोस्तों ऐसा नहीं करना है। अगर आप लोगों को लगता है कि आप खर्चे कंट्रोल नहीं कर पाओगे, credit card आपके पास होगा, तो दोस्तों इस credit card को पूरी तरह से क्लोज कर दीजिए। हालांकि मेरे पास पाँच छः बैंक के credit card है और उसे मैं स्मार्टली तरीके से यूज़ भी करता हूँ और उसना जी उसकी जितनी फीस मैं भरता हूँ उससे ज़्यादा benefits मैं उससे उठाता हूँ। तो दोस्तों अगर आप लोग मेरी तरह स्मार्ट हो या फिर स्मार्ट वर्क करना जानते हो तो यहाँ पे आप credit card रख सकते हो, अदरवाइज इस credit card को पूरी तरह से क्लोज कर दीजिए। तो दोस्तों यही, अगर आप लोग लोन वगैरह नहीं लेना चाहते हो तो यहाँ पे थोड़े थोड़े खर्चे बचा के आप वहाँ पे वो अमाउंट डंप करके वहाँ पे आप credit card के ट्रैप से बाहर निकल सकते हैं। दोस्तों लगता है आप लोगों को मैंने सही जानकारी आप लोगों के साथ शेयर कीजिए, तो यहाँ पे इस वीडियो को एक लाइक कर लीजिए और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मैं आप लोगों के लिए लेकर आता रहे तो credit card banking finance related, तो ऐसे वीडियो पाने हैं आप लोगों को, तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आगे आने वाली बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है। बस आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही। Thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।